हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Anjay29 Educational channel पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Bihar Special. Bihar Special से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉप 2000 प्रश्नों के संग्रह को देखेंगे। फ्रेंड्स, जिसके अंतर्गत बिहार हिस्ट्री, बिहार ज्योग्राफी और बिहार Polity के महत्वपूर्ण प्रश्नों को समाहित और संकलित किया गया है। फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो बिहार के आगामी परीक्षाओं में अगर bihar special से प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपका प्रश्न एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर वन, किस प्रसिद्ध जर्मन शोधकर्ता ने मिथिला चित्रकला पर शोध कार्य किया है? क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर होगा option number B, Eric Smith. अगला फ्रेंड्स क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में बिहार के किस स्थल को शामिल किया गया है? यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में बिहार के किस स्थल को शामिल किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बी और सी, महाबोधि मंदिर और नालंदा महाविहार को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। घोड़ा कटोरा झील किस जिले में स्थित है? घोड़ा कटोरा झील किस जिले में अवस्थित है? क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर होगा option C, Nalanda. Question number चार, लेसिफर लाक्का नामक कीड़ा किस वृक्ष पर मिलता है? लेसिफर लाक्का नामक कीड़ा किस वृक्ष पर मिलता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, लाख। क्वेश्चन नंबर फाइव, मिथिला शैली में सिंह की आकृति किसका प्रतीक है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शक्ति। चार सौ वर्ष पुराना चैतन्य महाप्रभु मंदिर कहाँ स्थित है? चार सौ वर्ष पुराना चैतन्य महाप्रभु मंदिर कहाँ स्थित है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पटना में। इक्यावन शक्तिपीठों में से एक माँ दुर्गा का प्रसिद्ध बड़ा पाटन देवी मंदिर कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स, आपको बताना है कि पाटन देवी मंदिर कहाँ स्थित है। सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पटना में।
क्वेश्चन नंबर आठ, बुद्धा स्मृति पार्क का निर्माण कहाँ किया गया है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पटना में। क्वेश्चन नंबर नाइन, बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम 2015 का गठन कब किया गया? नौ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 2015 में। बेगूसराय, मुंगेर, पूर्णिया और कटिहार को किस वर्ष नगर निगम का दर्जा प्रदान किया गया? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2009 में। गौतम ऋषि की पत्नी अहिल्या के नाम पर किस मंदिर का नामकरण किया गया है? गौतम ऋषि की पत्नी अहिल्या के नाम पर किस मंदिर का नामकरण किया गया है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अहरौली मंदिर। बिहार लोक सेवा आयोग अपने कार्य रूप में कब आया था? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। कोटेश्वर नाथ का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? कोटेश्वर नाथ का शिव मंदिर कहाँ स्थित है? सुपौल में, अरवल में, जमुई में या जहानाबाद में? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जहानाबाद में। केसरिया जहाँ खुदाई के पश्चात भगवान बुद्ध का स्तूप प्राप्त हुआ है, यह कहाँ स्थित है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पूर्वी चंपारण में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कटरागढ़ कहाँ स्थित है? कटरागढ़ कहाँ स्थित है? पंद्रह का राइट आंसर होगा मुजफ्फरपुर, यानी ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर सोलह, मलिक इब्राहिम बयां का मकबरा कहाँ स्थित है? सोलह का राइट आंसर होगा option number B Bihar Sharif. Mahabodhi वृक्ष को किसने नष्ट किया था? महाबोधि वृक्ष को नष्ट करने वाला कौन था? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए शशांक। मौर्यकालीन राजप्रसाद के निर्माण में किस क्षेत्र के लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया था? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चुनार।
किस कर्नाट शासक के समय पंजी प्रबंध का विकास हुआ? किस कर्नाटक किस कर्नाट शासक के समय पंजी प्रबंध का विकास हुआ था? उन्नीस का राइट आंसर होगा option number C Hari Singh. Question number बीस, मुंडेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है? मुंडेश्वरी मंदिर कहाँ स्थित है? बीस का राइट आंसर होगा option number A Kaimur. Kaimur में यह मंदिर स्थित है। गेहूं और गुलाब किस साहित्यकार की रचना है? गेहूं और गुलाब किस साहित्यकार की रचना है? एक का राइट आंसर होगा option number D Ram Vriksh Benipuri. Question number दो, बिहार की सिल्क नगरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? बिहार की सिल्क नगरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? भागलपुर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए भागलपुर। नकटी झील बिहार के किस जिले में स्थित है? नकटी झील बिहार के किस जिले में स्थित है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जमुई में। क्वेश्चन नंबर चार, Bihar school of Yoga, Bihar school of yoga जो मुंगेर में स्थित है की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा option number D Swami Satyanand Saraswati ने। तेरहवीं शताब्दी में हजरत मखदूम शाह द्वारा स्थापित खानकाह कहाँ स्थित है? तेरहवीं शताब्दी में हजरत मखदूम शाह द्वारा स्थापित खानकाह कहाँ अवस्थित है? इसका राइट आंसर होगा option number A Phulwari Sharif में। बिहार में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं? बिहार में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं? बिहार में टोटल राष्ट्रीय पार्क वन है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। बिहार में छात्रा वृक्षारोपण योजना की शुरुआत कब की गई? बिहार में छात्रा वृक्षारोपण योजना की शुरुआत कब की गई? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2006 में। बिहार सरकार के द्वारा बिहार गृह स्थल योजना की शुरुआत किस वित्तीय वर्ष में की गई थी? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2012 में।
बुद्ध स्मृति स्तूप सह सम्यक दर्शन संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई है? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वैशाली में। मिथिला शैली में हाथी और घोड़े की आकृति किसका प्रतीक है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ऐश्वर्या। बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बिहार लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ग्यारह का राइट आंसर होगा राजधारी सिंह। इसका राइट आंसर होगा option number C Rajdhari Singh. Kakolat झील, ककोलत झरना किस जिले में स्थित है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नवादा में। बिहारी छात्र सम्मेलन में किसके नेतृत्व में बिहारी बिहार युवक संघ की स्थापना की गई थी? बिहारी छात्र सम्मेलन में किसके नेतृत्व में बिहार युवक संघ की स्थापना की गई थी? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ज्ञान साहा। बिरला मंदिर बिरला मंदिर पटना के निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? बिरला मंदिर जो है पटना में है, इसका निर्माण किसने करवाया था? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। पंद्रह का राइट आंसर होगा अर्जुन वृक्ष के पत्तों पर किस सिल्क के कीड़े का पालन किया जाता है? अर्जुन वृक्ष के पत्ते पर किस सिल्क के कीड़े का पालन किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए तसर। किस योजना के तहत बिहार में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट तथा उन्नत जल निकासी नेटवर्क की स्थापना की जाएगी? सोलह का राइट आंसर होगा option number D smart Ganga city योजना। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस युद्ध के पश्चात लॉर्ड क्लाइव तथा मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को इलाहाबाद में संधि हुई थी? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चंदेरी युद्ध।
क्वेश्चन नंबर अठारह, किस खनिज से गंधक मिलता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पाइराइट। किस बौद्ध स्तूप को राजा बेन का देवरा भी कहा जाता है? किस बौद्ध स्तूप को राजा बेन का देवरा भी कहा जाता है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए केसरिया। अहिरौली मंदिर कहाँ स्थित है? अहिरौली मंदिर कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बक्सर में। पद्मश्री सिया देवी पद्मश्री सिया देवी, कौशल्या देवी, गंगा देवी, जगदम्बा देवी, भगवती देवी, मैना देवी, लाल बाबा एवं शशिकला देवी किस कला के प्रमुख कलाकार हैं? क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मधुबनी चित्रकला। बिहार के किस कलाकार के चित्रों की प्रदर्शनी जापान में लग चुकी है? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी शशिकला देवी का। बिहार की राजकीय मछली किस मछली को घोषित किया गया है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मांगूर। किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया था? किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अकबर। अपनी पहली पुस्तक के लिए वर्ष 2000 का साहित्य अकादमी पुरस्कार पाने वाले मैथिली लेखक का नाम क्या है? पाँच का राइट आंसर होगा option number C Saket Nandan. Question number सौ छः, लौह तत्व की अधिकता किस मिट्टी में पाई जाती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लाल पीली मिट्टी में। किस शिलालेख में अशोक ने कलिंग युद्ध के हताहतों का उल्लेख किया है? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वंशिला राजा देश में। बिहार के वाहनों के नेम प्लेट पर राज्य के नाम को किन अक्षरों से दर्शाया जाता है? आठ का राइट आंसर होगा option number C B R. Question number nine, किस विद्वान के अनुसार कलिंग युद्ध का मुख्य कारण हाथियों के क्षेत्र को प्राप्त करना था?
नाइन का राइट आंसर होगा option number B Kautilya. Question number दस, उदयपुर झील निम्न में से किस जिले में स्थित है? उदयपुर झील किस जिले में स्थित है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी चंपारण। गंगा नारायण का हंगामा, गंगा नारायण का हंगामा किस विद्रोह को कहा जाता है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी भूमिज विद्रोह। बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय विधेयक 2016 किस वित्तीय वर्ष में अधिसूचित किया गया था? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 2016 और 2017 के वित्तीय वर्ष में। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रिंस ऑफ वेल्स किस वर्ष पटना आए थे? प्रिंस ऑफ वेल्स किस वर्ष पटना में आए थे? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, संथाल परगना जिले की स्थापना कब की गई थी? संथाल परगना जिले की स्थापना कब की गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। रॉबर्ट क्लाइव ने किस भारतीय को बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सिताब राय को। नेपाल एवं भारत में उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में किस परियोजना के लिए समझौता हुआ था? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गंडक परियोजना के लिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन, किस परियोजना के तहत हनुमान नगर अवरोधक बांध बनाया गया है? ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा option number C Kosi. Question number अठारह, श्वेतपुर, कोटिग्राम, कुशल, कुशपल्लव, विशाला नगरी आदि के नाम से किस पाषाण स्थल को जाना जाता है? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चेचर को, चेचर के नाम से। बिहार पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नौ अगस्त को। क्वेश्चन नंबर बीस, किस पाल शासक ने नालंदा महाविहार को दो सौ ग्राम दान स्वरूप दिए थे? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी धर्मपाल ने।
अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, पाल वंश का पाल वंश का द्वितीय संस्थापक किस पाल शासक को कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी महिपाल को। प्रतिहार शासक वत्सराज एवं राष्ट्रकूट शासक ध्रुव को पराजित करने वाले पाल शासक का नाम क्या था? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी धर्मपाल। भारत में तुर्कों के आगमन का प्रारंभिक इतिहास किस पुस्तक में है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तबकात नासरी। यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, यह बीपीएससी में पूछा जा चुका है। अकबर के समय में कानून बनाकर किस प्रथा को निषिद्ध घोषित कर दिया गया था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सती प्रथा को। Question number five, Saif Khan के मदरसे यानी पटना में, सैफ खान का जो मदरसा है वो पटना में है, किस प्रसिद्ध ईरानी यात्री ने अठारह सौ सात ईस्वी में भ्रमण किया था? पाँच का राइट आंसर होगा option number C Ahmad Bahani. Question number छः, किस प्रसिद्ध जर्मन शोधकर्ता ने मिथिला चित्रकला पर शोध कार्य किया है? छः का राइट आंसर होगा option number A Eric Smith ने। अगला प्रश्न है, कली का अंश सर्वक्षत्रात्मक सर्वक्षत्रांतक परशुराम का दूसरा अवतार भार्गव एकराट आदि किस राज्य को कहा जाता है, किस राजा को कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी महापद्मनंद को। मगध की राजधानी पाटलिपुत्र से वैशाली स्थानांतरित करने वाला राजा का क्या नाम था? ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा option number A Shishunaga. Pataliputra को किस राजा ने सर्वप्रथम मगध की राजधानी बनाई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उदयन ने। किस राजा ने पाटलिपुत्रा बसाया था? किस राजा ने पाटलिपुत्र को बसाया था? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उदयन ने। क्वेश्चन नंबर इलेवन, भगवा चौर बिहार के किस जिले में स्थित है? भगवा चौर बिहार किस जिले में स्थित है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सहरसा में। किस क्वेश्चन नंबर बारह है, द्वितीय अफगान साम्राज्य के संस्थापक के रूप में किस शासक को जाना जाता है? बारह का राइट आंसर होगा option number A Sher Shah.
अकबर का अग्रदूत किस शासक को कहा जाता है? तेरह का राइट आंसर होगा Sher Shah Suri, option number A. Nalanda विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक के प्रयासों से हुई थी? चौदह का राइट आंसर होगा option number A, option number C Kumar Gupta. Question number पंद्रह, मगध में बारह वर्षों का भीषण अकाल किसके शासनकाल में पड़ा था? पंद्रह का राइट आंसर होगा option number C Chandragupta Maurya. Magadh राज्य को एक साम्राज्य का गौरव प्रदान करने वाला शासक का नाम क्या था? सोलह का राइट आंसर होगा option number A Bimbisara. Question number सत्रह, पाटलिपुत्र का नामकरण पटना किस शासक ने किया था? सत्रह का राइट आंसर होगा option number C Sher Shah Suri ने। किस शासक ने पाटलिपुत्रा को पुनः राजधानी बनाया और तब से मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र ही रही? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कालाशोक ने। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सासाराम स्थित शेर शाह का मकबरा किस शैली का सर्वश्रेष्ठ नमूना है? कहने का मतलब फ्रेंड्स शेर शाह सूरी का जो मकबरा बना है वो किस शैली का बना हुआ है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अफगानी शैली। क्वेश्चन नंबर बीस, चार्वाक दर्शन का विकास किस संप्रदाय ने किया था? बीस का राइट आंसर होगा option number A Lokayat. Bihar में ग्रेफाइट किस बिहार में ग्रेफाइट किस जिले में पाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जमुई में। पटना में किस मुगल सम्राट का औपचारिक राज्य अभिषेक हुआ था? पटना में किस मुगल सम्राट का औपचारिक राज्य अभिषेक हुआ था? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी फर्रुखसियर का। क्वेश्चन नंबर तीन, बिहार का प्रेमचंद किस साहित्यकार को कहा जाता है? तीन का राइट आंसर होगा option number D Anuplal Mandal को। गुप्त धाम कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गुप्त धाम रोहतास में स्थित है। बिहार छात्र परिषद को किस स्वतंत्रता सेनानी ने संगठित किया था? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा option number A Rajendra Prasad ने।
रानी का अभिलेख किस स्तंभ लेख को कहा जाता है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इलाहाबाद अभिलेख को। किस उद्यान को राज्य का पहला प्लास्टिक निषिद्ध क्षेत्र बनाया गया है? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए संजय गांधी जैविक उद्यान। गेंडा प्रजनन का एशिया का सबसे बड़ा एवं विश्व का दूसरा बड़ा केंद्र किस उद्यान में स्थापित किया गया है? आठ का राइट आंसर होगा option number D Sanjay Gandhi जैविक उद्यान में। राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक यानी minus zero point nine seven प्रतिशत किस दशक में रहा था? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ ग्यारह से लेकर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी के दशक में। क्वेश्चन नंबर दस, बिहार राज्य ने बिहार राज्य से किस देश की सीमा जुड़ती है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नेपाल की। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बिहार महिला समाख्या सोसाइटी के नाम से महिला समाख्या को स्वायत्तता किस वर्ष प्राप्त हुई थी? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दो हज़ार छः में। राज्य पुरातत्व निदेशालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। जरासंघा किस वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध राजा था? तेरह का राइट आंसर होगा option number A Brihadratha, Brihadratha वंश का। मिथिला का स्वर्ण युग किस वंश के शासनकाल को कहा जाता है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कर्नाट वंश। कौशिकी किस वस्तु का ब्रांड नाम है? कौशिकी किस वस्तु का ब्रांड नाम है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए रेशम धागा। क्वेश्चन नंबर सोलह, सरकारी संरक्षण में किस तरह के वन को रखा जाता है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सुरक्षित वन। पहली बार सोलह महाजनपदों का वर्णन किस जैन साहित्य में किस जैन साहित्य में मिलता है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भगवती सूत्र में।
क्वेश्चन नंबर अठारह, नंगी हड़ताल जो कि उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था, किस जेल के कैदियों ने की थी? क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर होगा option number B, Chhapra jail में हुआ था ये। नंगी हड़ताल उन्नीस सौ तीस ईस्वी में छपरा जेल छपरा जेल में हुआ था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बिहार के प्रसिद्ध लोक कवि भिखारी ठाकुर किस नाटक के रचयिता हैं? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, विदेशिया। बिहार में कितने शक्तिपीठ हैं? बिहार में कितने शक्तिपीठ हैं? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, दस। सुमागधी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? सुमागधी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सकरी नदी को। लखनदेही और करनाली के नाम से किस नदी को जाना जाता है? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, घाघरा नदी को। क्वेश्चन नंबर तीन, इंद्रपुरी बैराज का निर्माण उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में किस नदी पर किया गया था? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सोन नदी पर। भारत का सिराज किस नगर को कहा जाता था? भारत का सिराज किस नगर को कहा जाता था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जौनपुर को। क्वेश्चन नंबर फाइव, मिथिला शैली में मछली की आकृति किसका प्रतीक है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कामो उत्तेजना। क्वेश्चन नंबर छः, अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा बिहार के किस अभिनेता की पुत्री हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, शत्रुघ्न सिन्हा की। क्वेश्चन नंबर सात, रुद्रदामन रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां किस अभिलेख में वर्णित है? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जूनागढ़ अभिलेख में। अशोक को बुद्ध शाक्य किस अभिलेख में कहा गया है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मास्की अभिलेख में।
क्वेश्चन नंबर नाइन, अशोक को प्रियदर्शी किस अभिलेख में कहा गया है? नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भाब्रू अभिलेख में। पार्श्वनाथ ने गृह त्याग किस आयु में किया था? पार्श्वनाथ ने गृह त्याग किस आयु में किया था? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तीस वर्ष के आयु में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, राज्यपाल राष्ट्रपति से राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश किस अनुच्छेद के तहत करता है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद के अनुसार की जाती है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ बावन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, किस ग्रंथ का संकलन तृतीय बौद्ध संगीति में किया गया था? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अभिधम्म पिटक को। बौद्ध धर्म के नियम किस ग्रंथ में है? बौद्ध धर्म के नियम किस ग्रंथ में है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विनय पिटक में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बौद्ध धर्म की दार्शनिक व्याख्या किस ग्रंथ में की गई है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अभिधम्म पिटक में। पहली बार महाजन पदों की जानकारी किस ग्रंथ में मिलती है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी, अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र दोनों में मिलती है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, बिहार का कालिदास किस लोक कवि को माना जाता है? सत्रह का राइट आंसर होगा option number B, Bhikhari Thakur को। क्वेश्चन नंबर एटीन, बिहार के सूबेदार दरिया खान नुहानी ने किस लोदी शासक के समय में विद्रोह किया था? अठारह का राइट आंसर होगा option number C, Ibrahim Lodi. Question number उन्नीस, किस लेख से पता चलता है कि अशोक ने मनुष्यों और पशुओं के लिए अलग अलग चिकित्सालय यानी हॉस्पिटल की स्थापना करवाई थी? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गिरनार अभिलेख से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, राज्यपाल किसकी सलाह से मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति करता है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मुख्यमंत्री।
सिंहसेन किस शासक का एक अन्य नाम है? सिंहसेन किस शासक का एक अन्य नाम था? वन का राइट आंसर होगा option number D Bindusara. Bimba, Gopa, Bhadrakaksha आदि किस रानी के अन्य नाम है? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर होगा option number C Yashodhara. Question number three, Mithila शैली में बांस की आकृति किसका प्रतीक है? क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वंशवृद्धि का, वंशवृद्धि का, वंशवृद्धि का। बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन किसके प्रयत्नों से हुआ था? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा option number B Deep Narayan Singh. Question number five, राज्य में मानसून सर्वप्रथम किस कृषि उप उपजोन में आता है? राज्य में मानसून सर्वप्रथम किस कृषि उपजोन में आता है? फाइव का राइट आंसर होगा option number B zone number two, zone two में। जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस जिले में अवस्थित है? इसका राइट आंसर होगा Patna, option number A Patna. Kaushala को कौशल को अंतिम रूप से मगध में किसके शासनकाल में मिला लिया गया था? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अजातशत्रु के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर एट, चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का मुक्तिदाता किससे मुक्ति दिलाने के कारण कहा जाता है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यूनानियों से। क्वेश्चन नंबर नाइन, चुनापुर हवाई अड्डा जो पूर्णिया में है किस प्रकार का हवाई अड्डा है? चुनापुर हवाई अड्डा पूर्णिया में स्थित है, यह किस प्रकार का हवाई अड्डा है? नाइन का राइट आंसर होगा option number A Raksha. Question number ten, Bihar का पहला हिंदी समाचार पत्र बिहार बंधु कब शुरू हुआ था? बिहार का पहला हिंदी समाचार पत्र जो था वह बिहार बंधु था, यह कब शुरू किया गया था? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर एलेवन, बोध गया में स्थित बोधि मंदिर एवं ग्रेनाइट निर्मित रेलिंग के बारे में सर्वप्रथम जानकारी देने वाले कौन थे? ग्यारह का राइट आंसर होगा option number B Cunningham.
महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पुस्तक खुलासत उत तवारीख किसकी रचना है? खुलासत उत तवारीख किसकी रचना है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कल्याण सिंह का। बिहार का शासक बनने के बाद हजरत आला की पदवी किस शासक ने धारण की थी? क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर होगा option number C Sher Shah Suri ने। वैशाली स्थित सिंह स्तंभ की स्थापना किसने की थी? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अशोक ने। नालंदा विश्वविद्यालय को जलाकर किसने नष्ट कर दिया था? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बख्तियार खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कितने पर्यावरणीय संवेदनशील क्षेत्र को राज्य सरकार ने वन्यजीव, जल पक्षी एवं पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए निर्धारित किया है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तेरह। कितने समय की कठोर तपस्या के बाद महावीर को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बारह वर्षों के बाद। Question number eighteen, British British शासन के दौरान भारत के हालात पर किस ब्रिटिश शासक ने टिप्पणी लिखी है? अठारह का राइट आंसर होगा option number D Catherine Mayo, Aldous Huxley और चार्ल्स एंड्रयूज ने। इन तीनों ने लिखी है अपना टिप्पणी, इन तीनों ने दी थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। भारतीय पुरातत्व विज्ञान का जनक किनको कहते हैं? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कनिंघम को। किला ए कुहना मस्जिद का निर्माण किसने और कहाँ करवाया था? बीस का राइट आंसर होगा option number A Sher Shah Suri ने दिल्ली में किया था। मिथिला के ब्राह्मण समुदाय का जातिगत त्यौहार कौन सा है? वन का राइट आंसर होगा option number B Kojagara. Purnia जिला भूकंप प्रभावित किस जोन में आता है? दो का राइट आंसर होगा option number D zone number five में।
Question number three, Sandrocottus, Androcottus और सैंड्रोकोटपस, सैंड्रोकोप्टस आदि नामों से किस राजा को जाना जाता है? तीन का राइट आंसर होगा option number C Chandragupta Maurya को। क्वेश्चन नंबर फोर, मिथिला शैली में केले की आकृति किसका प्रतीक है? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा option number A Manslata. Question number five, अगस्त 2016 में नगर निगम का दर्जा राज्य के किस नगर को प्रदान किया गया है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी छपरा जिला को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राबड़ी देवी ने कितनी बार बिहार की मुख्यमंत्री बनी हैं? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन ए यानी एक बार। शिव मंदिर बैकटपुर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मान सिंह के द्वारा। क्वेश्चन नंबर एट, वर्ष 2016 की M T V India's next model Bihar के किस मॉडल को चुना गया था? आठ का राइट आंसर होगा option number D Reshma Jha को। क्वेश्चन नंबर नाइन, आज़ाद भारत में बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन हुए थे? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा option number B Jairam Das Daulat Ram. Question number ten, Vidyapati का माता का नाम क्या था? दस का राइट आंसर होगा option number A Hasini Devi. Mithila Sanskrit Vidyapeeth की स्थापना कब हुई थी? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। बिहार की पहली चीनी मिल किस जिले में स्थापित हुई थी? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पूर्वी चंपारण में। क्वेश्चन नंबर तेरह, मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत बिहार राज्य के कितने जिलों में की गई है? ऑप्शन नंबर बी चौदह जिलों में। जौ की सर्वाधिक खेती बिहार के किस जिले में होती है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पूर्वी चंपारण में। हिंदुओं का प्रमुख शक्तिपीठ मंगला गौरी मंदिर कहाँ स्थित है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गया में।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौन सी नदी हिरण्यवाह तथा सोनभद्र के नाम से प्रसिद्ध है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सोन नदी। हिंदी भाषा में बिहार का क्या अर्थ है? हिंदी भाषा में बिहार का क्या अर्थ है? सत्रह का राइट आंसर होगा बौद्ध मठ, ऑप्शन नंबर बी बौद्ध मठ। क्वेश्चन नंबर एटीन, हिंदू धार्मिक मान्यता के अनुसार किस नदी को अपवित्र या अशुभ माना जाता है? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कर्मनाशा नदी को। हिंदुस्तान फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के अधीन किस नगर में उद्योग स्थापित किया गया है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बरौनी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भिखारी ठाकुर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और सारण जिले में हुआ था। प्रीतिपक्ष पितृ प्रीतिपक्ष में भव्य भव्य और विशाल मेला किस स्थल पर लगता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गया में। दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख पहले कहाँ स्थित था? दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख पहले कहाँ था? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मेरठ में। क्वेश्चन नंबर थ्री, रियासत काश्तकारी अधिनियम को अन्य किस अधिनियम के नाम से जाना जाता है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बटाईदारी कानून। अगला प्रश्न है, रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर फाइव, थांका चित्र शैली के 109 चित्र बिहार राज्य के किस संग्रहालय में सुरक्षित है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पटना में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, थांका शैली किस प्रकार की शैली है? थांका शैली किस प्रकार की शैली है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तिब्बती शैली। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस जनपद का अमात्य शिशुनाग था? सात का राइट आंसर होगा option number A Kashi.
क्वेश्चन नंबर एट, शिशुनाग वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कालाशोक। मिथिला शैली में हंस और मयूर की आकृति किसका प्रतीक है? हंस और मयूर की आकृति किसका प्रतीक है? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी शांति का। क्वेश्चन नंबर टेन, सिद्धार्थ के गृह त्याग के समय उनका सारथी कौन था? दस का राइट आंसर होगा option number C Chhandak. Question number eleven, Siddhartha के गृह त्याग के समय जो अश्व उनके साथ था उसका क्या नाम था? सिद्धार्थ के गृह त्याग के समय जो घोड़ा उनके साथ था उनका क्या नाम था? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कंथक। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सिद्धू और कान्हू को कहाँ फांसी दी गई थी? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बरहेट में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की जन्मतिथि के अवसर पर कौन सा पर्व मनाया जाता है? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्रकाश पर्व। सिंचित क्षेत्रों में सिंचित क्षेत्रों में कृषक धान के साथ किस फसल का उत्पादन करता है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गेहूं का। सिमरिया मेला बिहार में कहाँ आयोजित किया जाता है? सिमरिया मेला बिहार में कहाँ आयोजित किया जाता है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बरौनी में। विद्यापति के पिता का नाम क्या था? सोलह का राइट आंसर होगा option number C Ganpati Thakur. Question number seventeen, सितंबर 2009 में सितंबर 2009 ईस्वी से प्रारंभ अक्षर आंचल योजना का उद्देश्य क्या था? सितंबर 2009 ईस्वी से प्रारंभ अक्षर आंचल योजना का उद्देश्य क्या है? क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए महिला साक्षरता दर में वृद्धि करना। छिन्नमस्तिका मंदिर छिन्नमस्तिका मंदिर उच्चैठ कहाँ स्थित है? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मधुबनी में।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, दिल्ली की राजगद्दी पर बैठने वाला बिहार का पहला शासक कौन था? उन्नीस का राइट आंसर होगा option number D Sher Shah Suri. Question number twenty, Bihar में अभी तक कुल कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आठ बार। दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख किसके द्वारा दिल्ली लाया गया था? दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख किसके द्वारा दिल्ली लाया गया था? वन का राइट आंसर होगा option number D Firoz Shah Tughlaq. Question number two, आज़ाद दस्ते का गठन बिहार में किसके द्वारा किया गया था? दो का राइट आंसर होगा option number A Rajendra Prasad के द्वारा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गया में। दुनिया का सबसे पहला गणतंत्र कहाँ स्थापित हुआ था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बिहार में। क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व का सबसे ऊंचा विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ स्थित है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए राजगीर में। बिहार विधानसभा में पास होने के बाद धन विधेयक को कहाँ पेश किया जाता है? बिहार विधानसभा में पास होने के बाद धन विधेयक को कहाँ पेश किया जाता है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विधान परिषद में। क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व का प्रथम लोकतांत्रिक गणराज्य कहाँ स्थापित हुआ था? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी डी बज्जी में। चंद्रगुप्त बसादी मंदिर कहाँ स्थित है? चंद्रगुप्त बसादी मंदिर कहाँ स्थित है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी श्रवण बेलगोला में। विधानसभा को कौन भंग कर सकता है? विधानसभा को कौन भंग कर सकता है? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल। विक्रमशिला महोत्सव बिहार में कहाँ आयोजित किया जाता है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी भागलपुर में।
विधानसभा अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष को कम से कम कितने दिन की पूर्व सूचना के बाद लाया गया अविश्वास प्रस्ताव विधानसभा में पास करा के उसे पद से हटाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए बारह दिन, ऑप्शन नंबर बी चौदह दिन, ऑप्शन नंबर सी सोलह दिन, ऑप्शन नंबर डी अठारह दिन। ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चौदह दिन। विद्यापति की प्रसिद्ध रचनाएं किस भाषा में है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मैथिली भाषा में। सोनपुर मेला उत्तर बिहार में गंगा एवं गंडक नदी के संगम पर कब लगता है? तेरह का राइट आंसर होगा option number A D option number D Kartik के दिन। विद्यापति को शिक्षा देने का काम किसने किया था? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी देवदत्त मिश्रा ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मिथिला शैली में सूर्य और चंद्र की आकृति किसका प्रतीक है? पंद्रह का राइट आंसर होगा option number A Shanti. Question number sixteen, Sirajuddaula और अंग्रेजों के बीच प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, कोसी परियोजना से किस एक राज्य एवं किस एक देश को लाभ मिलता है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार और नेपाल को। विद्यालयों के लिए मध्याह्न भोजन योजना की शुरुआत कब की गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। राज्य के विभाजन के बाद बिहार का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर रह गया है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग kilometre. Question number twenty, Firoz Shah Tughlaq द्वारा स्थापित दार उल शफा क्या था? फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल शफा क्या था? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अस्पताल था। प्रशासनिक विभागों में पद वृद्धि किस विभाग की सहमति से होती है? क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वित्त विभाग।
क्वेश्चन नंबर टू, विदेह के विदेह के किस राजा के दरबार में याज्ञ याज्ञवल्क्य याज्ञवल्क्य एवं उनकी पत्नी मैत्रेयी रहते थे? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जनक, जनक राजा के दरबार में। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी लिच्छवियों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चार, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन होते हैं? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जिला अधिकारी। विष्णुपद मंदिर का नवनिर्माण किसके द्वारा कराया गया? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अहिल्याबाई के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व के सबसे लंबे सड़क पुलों में से एक महात्मा गांधी सेतु भारत के किस राज्य में स्थित है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार राज्य में। विधानमंडल का वार्षिक वित्त प्रतिवेदन किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए राज्यपाल के द्वारा। महान गणितज्ञ आर्यभट्ट का जन्म कहाँ हुआ था? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कुसुमपुर में। विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किस पाल शासक ने की थी? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए धर्मपाल ने। विधानसभा के एक मनोनीत सदस्य का मनोनयन किसके द्वारा किया जाता है? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी राज्यपाल के द्वारा। कौन सा राज्य बिहार के पूरब में स्थित है? इलेवन का राइट आंसर होगा option number B Paschim Bengal. Vikramshila Ganga dolphin अभयारण्य कहाँ स्थित है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भागलपुर में। बिहार के उत्तरी मैदानी भाग को कौन सी नदी दो भागों में बांटती है? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बागमती नदी। विजय प्राप्त करने वाले व्यक्ति को जैन धर्म में क्या कहा जाता था? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वितराग।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विनय पिटक का संकलन किसके द्वारा किया गया है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उपाली के द्वारा। बिहार की कौन सी नदी अपना मार्ग अक्सर बदलती रहती है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कोसी नदी। चिरांद का उत्खनन किस वर्ष में हुआ था? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। बिहार में चकबंदी अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। चिरांद छपरा से 11 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में किस नदी के तट पर स्थित है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गंगा नदी के तट पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बिहार में किस स्तर पर ई किसान भवन स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रखंड स्तर पर। तिब्बती इतिहासकार तारानाथ के अनुसार गोपाल किस कुल का था? वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए क्षत्रिय कुल का। सात धाराओं से मिलकर बनने वाली नदी कौन सी है? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कोसी नदी। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जिला नियोजन एवं विकास परिषद का प्रधान कौन होता है? क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जिला विकास पदाधिकारी। जिला विकास पदाधिकारी। राज्य में भूमि सुधार अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर फाइव, जिला प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? जिला प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जिलाधिकारी। बिहार पर गढ़वालों के आधिपत्य का प्रमाण कहाँ से मिलता है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मनेर से।
क्वेश्चन नंबर सेवन, बिहार से नलकूपों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई किस जिले में होती है? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पटना में। कौन सी नदी सोमेश्वर की पहाड़ियों से निकलती है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बूढ़ी गंडक नदी, बूढ़ी गंडक नदी। बिहार आने वाला कौन सा यात्री सेल्यूकस का राजदूत था? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा option number B, Megasthenes. Question number ten, Bihar राज्य की दक्षिणी सीमा से कौन सा राज्य सटा हुआ है? कौन सा राज्य लगा हुआ है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, झारखंड राज्य। Question number eleven, Vikramshila Ganga dolphin अभयारण्य कब स्थापित किया गया था? इलेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, करनाली किस नदी का दूसरा नाम है? करनाली किस नदी का दूसरा नाम है? फ्रेंड्स बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, घाघरा नदी का। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग को ग्रांड ट्रंक रोड के नाम से जाना जाता है? तो तेरह का राइट आंसर होगा option number D, N H two. Friends question number चौदह, बिहार में नहरों से सबसे अधिक सिंचाई किस जिले में होती है? चौदह का राइट आंसर होगा option number A, Rohtas. Question number पंद्रह, बिहार में साक्षरता अभियान कब आरंभ हुआ था? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, किस विश्वविद्यालय को बिहार का प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव प्राप्त है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पटना विश्वविद्यालय। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, बिहार पंचायत राज्य अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में पंचायत राज की प्रस्तावित संरचना कितने स्तरीय हैं? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, त्रिस्तरीय। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एटीन, चिरांद का नामकरण किस शासक के नाम पर हुआ है? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चेर शासक के नाम पर।
गीता रहस्य के रचयिता कौन है? गीता रहस्य के रचयिता कौन है? उन्नीस का राइट आंसर होगा option number D Bal Gangadhar Tilak. Question number twenty, Lagui नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से जुड़ी हुई है? लगुई नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से जुड़ी है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बिहार से। लोथल किस सभ्यता का एक बंदरगाह है? लोथल किस सभ्यता का एक बंदरगाह था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हड़प्पा सभ्यता का। क्वेश्चन नंबर दो, मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? दो का राइट आंसर होगा option number C Ghananand. Anand Kumar किस कोचिंग संस्थान के संस्थापक हैं? तीन का राइट आंसर होगा option number B super thirty. Kautilya का संबंध किस विश्वविद्यालय से था? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तक्षशिला। अभी तक्षशिला वर्तमान में पाकिस्तान में पाकिस्तान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फाइव, बिहार कितने राज्यों से घिरा हुआ है? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तीन राज्यों से। क्वेश्चन नंबर सी, निग्रंथि निग्रंथि का क्या अर्थ है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बंधन मुक्त। क्वेश्चन नंबर सेवन, लिंगानुपात के अनुसार देश में बिहार का कौन सा स्थान है? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पच्चीसवां स्थान है। क्वेश्चन नंबर एट, लिच्छवी दौहित्र किस गुप्त शासक को कहा गया है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त को। हरेक वंश का बिम्बिसार या श्रेणी किस साम्राज्य का संस्थापक था? नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मगध साम्राज्य। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के महान ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध रहा है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पाटलिपुत्र से।
बिहार के किस क्षेत्र के संबंध में बसातीनुल उनस का एक मूल्यवान स्रोत है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तिरहुत। सुधोधन किस राज्य के राजा थे? सुधोधन किस राज्य के राजा थे? बारह का राइट आंसर होगा option number C Kapilvastu Kapilvastu. Question number thirteen, Haryanka वंश के बाद मगध साम्राज्य पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ था? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी शिशुनाग वंश का। क्वेश्चन नंबर चौदह, गुप्त काल में आयुर्वेद के प्रसिद्ध वैद्य कौन थे? चौदह का राइट आंसर होगा option number C Dhanvantari. Question number fifteen, Haryanka वंश के अंतिम शासक नागदशक की हत्या किसने की थी? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी शिशुनाग ने। कन्हर नदी पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? कन्हर नदी पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हुंडरू जलप्रपात। धुआं कुंड जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए काव नदी पर। चंद्रगुप्त मौर्य का मित्र, दार्शनिक तथा मार्गदर्शक कौन था? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त का अन्य नाम था चाणक्य। हेमचंद्र गुजरात के किस वंश के शासक के दरबार में रहने वाला विद्वान था? हेमचंद्र गुजरात के किस वंश के शासक के दरबार में रहने वाला विद्वान था? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चालुक्य वंश के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हजरत मलिक और शेख मखदूम शाह सरफुद्दीन की बड़ी दरगाह कहाँ स्थित है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नालंदा में। किस विद्वान के अनुसार कलिंग युद्ध का कारण व्यापार वाणिज्य के लिए समुद्री तट प्राप्त करना था? एक का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी प्लिनी के अनुसार। क्वेश्चन नंबर टू, भीम बांध अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? भीम बांध अभयारण्य किस जिले में अवस्थित है? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुंगेर में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर थ्री, किस राज्य में विश्व के प्रथम गणितज्ञ आर्यभट्ट का जन्म हुआ था? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बिहार राज्य में। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा बिहार में कितने किलोमीटर प्रवाहित होती है? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 445 किलोमीटर। भारत का प्रथम साम्राज्य कौन है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मगध साम्राज्य। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का सबसे बड़ा रेलवे पुल अब्दुल बारी पुल बिहार में किस नदी पर है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सोन नदी पर। मिथिला संस्कृत विद्यापीठ कहाँ स्थित है? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दरभंगा में। क्वेश्चन नंबर एट, मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत बिहार में कब की गई थी? क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 2015 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नाइन, बिहार में सर्वाधिक गति से प्रवाहित होने वाली नदी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बूढ़ी गंडक नदी। हर्यक वंश का दूसरा शासक कौन था? दस का राइट आंसर होगा option number C Ajatashatru. Question number eleven, Deshratna doctor Rajendra Prasad का जन्म कब और कहाँ हुआ था? देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में सिवान के जीरादेई नामक गांव में हुआ था, इसलिए इसका प्रश्न का राइट आंसर होगा option number C. Question number twelve, Bharat के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य मंत्रिपरिषद के प्रधान मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा? क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद नंबर एक सौ चौंसठ के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर तेरह, संविधान के किस अनुच्छेद में संबंधित राज्य के राज्य में एक विधानसभा होने का प्रावधान है? क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अंतर्गत। ताइक्वांडो खिलाड़ी नीतू चंद्रा ने किस वर्ष वर्ल्ड ताइक्वांडो चैंपियनशिप हांगकांग में भारत का प्रतिनिधित्व किया था? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में।
बिहार से प्राप्त पहला द्विभाषी अभिलेख किस मध्यकालीन शासक से संबंधित है? पंद्रह का राइट आंसर होगा option number A Sher Shah Suri का। फिल्म निर्देशक इम्तियाज अली का जन्म बिहार के किस शहर में हुआ है? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पटना जिला में। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, भारत में लिखी गई फारसी भाषा की प्रथम रचना कौन सी है? सत्रह का राइट आंसर होगा option number D Tabaqat e Nasiri. Question number eighteen, Bharat में सर्वप्रथम जनगणना कब हुई हुई थी? भारत में सर्वप्रथम जनगणना कब हुई थी? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। वहाबी आंदोलन का नेतृत्वकर्ता कौन था? उन्नीस का राइट आंसर होगा option number A Syed Ahmad Barelvi. Question number twenty, Bharat में जनगणना का प्रारंभ किस वायसराय के काल में हुआ था? बीस का राइट आंसर होगा option number D Lord Mayo के शासनकाल में। लीची का सर्वाधिक उत्पादन बिहार के किस जिले में होता है? वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुजफ्फरपुर जिला में। भारत निर्माण योजना की शुरुआत कब हुई थी? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2005 ईस्वी में। भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधानों की शुरुआत बिहार में कब की गई थी? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1920 ईस्वी में। इतिहास में कौन सा वंश पितृहंता वंश के नाम से जाना जाता है? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हर्यक वंश। भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के सचिव कौन बनाए गए थे? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा option number C Jayaprakash Narayan को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भूमि हदबंदी अधिनियम कब लागू किया गया था? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बहत्तर प्रतिनिधियों ने।
भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मधेपुरा में। रेलवे ने अपनी 150वीं वर्षगांठ कब मनाई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 2003 ईस्वी में। संविधान की मूल प्रति को अलंकृत करने का कार्य किसने किया था? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नंदलाल बोस ने। संविधान के किस अनुच्छेद में प्रत्येक राज्य के विधानसभा के लिए एक अध्यक्ष एवं एक उपाध्यक्ष का पद निर्धारित किया गया है? क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर। सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? सोन नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? बारह का राइट आंसर होगा अमरकंटक की पहाड़ी, ऑप्शन नंबर बी। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल के पद के लिए योग्यताएं निर्धारित की गई है? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद एक सौ सत्तावन के अंतर्गत। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत किसकी संकल्पना किसकी संकल्पना प्रस्तुत की गई है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विधानसभा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के तहत विधानसभा के सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पाँच सौ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में। भौतिकवादी संप्रदाय को अन्य किस नाम से जानते हैं? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लोकायत संप्रदाय से। भौतिकवादी। क्वेश्चन नंबर एटीन, भौतिकवादी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? अठारह का राइट आंसर होगा option number D, option number D Kesekambali, Ajit Kesekambali.
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मॉरिशस में बोली जाने वाली बिहार की क्षेत्रीय भाषा कौन सी है? Option number B Bhojpuri. Bihar में बलथर मृदा का निक्षेप किस क्षेत्र में पाया जाता है? ट्वेंटी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कैमूर जिला में। 22 मार्च 2010 ईस्वी को प्रथम बिहार दिवस का आयोजन किस स्थान पर किया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गांधी मैदान में। परवरिश योजना की शुरुआत बिहार सरकार के द्वारा किस वर्ष की गई थी? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2014 ईस्वी में। शेरशाह के समय परगना प्रमुख प्रशासनिक अधिकारी कौन होता था? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सिकदार। सोन नदी किस नदी की सहायक नदी है? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गंगा नदी की। पापहरनी मेला बिहार में कहाँ आयोजित किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी भागलपुर में। किस गुप्त सम्राट ने हूणों को पराजित किया था? किस गुप्त सम्राट ने हूणों को पराजित किया था? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी स्कंदगुप्त ने। पादरी की हवेली कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर होगा Patna, option number A. Patna college की स्थापना कब की गई थी? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। भगवान महावीर का जन्म जन्म स्थान कुंडग्राम किस जिले में स्थित है? नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी वैशाली। पावापुरी का प्राचीन नाम क्या था? क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अपूर।
वैशाली जिले के बसाड़ से किनके दो अभिलेख प्राप्त हुए हैं? ग्यारह का राइट आंसर होगा option number D Mahadevi Prabhudaya का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पार्श्वनाथ के प्रमुख शिष्य कौन थे? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए केसी। मंडल आयोग का उद्देश्य किस वर्ग के सामाजिक एवं आर्थिक रूप से पिछड़ेपन की पहचान करना था? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पिछड़ा वर्ग। Question number fourteen, question number fourteen, अठारह सौ तीस के दशक में पटना नगर किस आंदोलन का केंद्र था? इसका राइट आंसर होगा वहाबी आंदोलन, ऑप्शन नंबर ए। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उदयन ने। पटना के गोलघर का निर्माण किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? सोलह का राइट आंसर होगा option number A Warren Hastings. Question number seventeen, Triveni नहर बिहार के किस नदी परियोजना का अंग है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गंडक नदी का। पाटलिपुत्र के पाटलिपुत्र के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अजातशत्रु ने। गया के विष्णुपद मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अहिल्याबाई ने। किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सिताब राय को। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, पाल वंश के किस शासक को बंगाल के सामंतों एवं आम जनता के द्वारा चुना गया था? वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गोपाल वंश के। पाल वंश के किस शासक को बंगाल के सामंतों एवं आम जनता के द्वारा चुना गया था? गोपाल को चुना गया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर गोपाल।
पुष्यमित्र शुंग ने किस वंश की स्थापना की थी? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, शुंग वंश की। पुरुषों के द्वारा स्त्री की वेशभूषा में किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पवंडिया नृत्य। पुनपुन नदी गंगा में किस स्थान के समीप मिलती है? पुनपुन नदी गंगा में किस स्थान के समीप मिलती है? इसका राइट आंसर होगा पटना, पटना में मिलती है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को अन्य किस नाम से जानते हैं? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बांगर मिट्टी के नाम से। बिहार के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर झारखंड राज्य बना है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीस प्रतिशत पर। क्वेश्चन नंबर सेवन, पूर्वी पश्चिमी गलियारे के अंतर्गत बिहार से गुजरने वाले कौन कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग आते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number D, N H पाँच सौ सत्ताईस डी। पत्थर की मस्जिद का निर्माण कब और किसके द्वारा करवाया गया था? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सोलह सौ इक्कीस ईस्वी में परवेज ने किया था। पैंतीस वर्ष की अवस्था में पीपल वृक्ष के नीचे तपस्या के उनचासवें दिन किस कन्या के हाथ से खीर खाने के बाद बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सुजाता के। बिहार समुद्र से किस जलमार्गों से जुड़ा हुआ है? दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गंगा और हुगली के जलमार्गों से। पादरी की हवेली का निर्माण कब और किसके द्वारा करवाया गया था? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था और कपुचिन फादर्स ने इसका निर्माण करवाया था।
पटना में अठारह सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पीर अली। उच्चावच एवं धरातलीय रूप के आधार पर बिहार को कितने भागों में बांटा गया है? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तीन भागों में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दीदारगंज यानी पटना, दीदारगंज में पटना में है, से प्राप्त स्त्री रत्न या यक्षिणी की मूर्ति को क्या नाम दिया गया है? चौदह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चामर गरहिनी। गौतम बुद्ध अभयारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गया जिले में। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है, नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का पहला कुलपति कौन था? सोलह का राइट आंसर होगा option number B doctor A P J Abdul Kalam. Golghar का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? सत्रह का राइट आंसर होगा option number D John Gastin. Patna कलम या पटना शैली को अन्य किस नाम से जाना जाता है? उन्नीस अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कंपनी शैली। पटना कलम शैली के पटना कलम शैली के अंतिम महत्वपूर्ण चित्रकार कौन थे? उन्नीस का राइट आंसर होगा option number A Ishwari Prasad Verma. Question number twenty, Parshvanath के पिता कौन थे? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी काशी के राजा। पटना नगर निगम में वार्डों की संख्या कितनी है? वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पचहत्तर। गंगा के उत्तरी मैदान भागों में कौप मिट्टी और बालू से निर्मित भाग को क्या कहा जाता है? दो का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दियरा।
क्वेश्चन नंबर तीन, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण ज्योति योजना का शुभारंभ राज्य में पटना जिले से कब किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 2015 में। बहाबी आंदोलन का नेतृत्व पटना में किसने किया था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विलायत अली और इनायत अली ने। गोलघर किस शहर में स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पटना में। बसाड़ से प्राप्त मुहरें किसकी हैं? इसका राइट आंसर होगा option number C Mahadevi Dhruv Swamini का। क्वेश्चन नंबर सेवन, रसीम रथी के रचयिता कौन है? इसका राइट आंसर होगा option number A Ramdhari Singh Dinkar. Patna विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? आठ का राइट आंसर होगा option number C J G Jevons. Someshwar पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 880 मीटर। पटना पुस्तक मेला किसके द्वारा आयोजित किया जाता है? दस का राइट आंसर होगा option number B CRD के द्वारा। पटना शैली के किस पारखी को पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट की सर्जना का आचार्य कहा जाता है? ग्यारह का राइट आंसर होगा option number A Radha Mohan Babu को। दीदारगंज से प्राप्त यक्षिणी की मूर्ति किस काल की है? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मौर्य काल की। नवादा के निकट अफसर गांव अफसर गांव से किस गुप्तकालीन शासक का पाषाण अभिलेख प्राप्त हुआ है? तेरह का राइट आंसर होगा option number C Aditya Sen. Bihar विधानसभा का प्रथम उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? चौदह का राइट आंसर होगा option number A Abdul Bari को।
हिंदू बॉयज एसोसिएशन का गठन किसने किया था? पंद्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बंकिम चंद्र ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बिहार के कौन से नेता संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे? सोलह का राइट आंसर होगा option number B Rajendra Prasad. Plywood का कारखाना बिहार के किस जिले में है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मुजफ्फरपुर में। पूर्ण रूप से पहला भारतीय बैंक कौन सा है? अठारह का राइट आंसर होगा option number B Punjab National Bank PNB. Question number उन्नीस, पूरब से पश्चिम बिहार की लंबाई कितनी है? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चार सौ तिरासी किलोमीटर। पूर्वी कोसी नहर प्रणाली में मुख्य नहर की लंबाई कितनी है? बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चौवालीस किलोमीटर। पूर्वी त्रिवेणी नहर की कुल लंबाई कितनी है? वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दो सौ तिरानवे किलोमीटर। पटना उच्च न्यायालय के प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश कौन थे? दो का राइट आंसर होगा option number A Fazal Ali. Prayag स्तंभ लेख को किस शासक ने इलाहाबाद के किले में रखवाया था? तीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अकबर ने। प्रयागराज प्रयाग स्तंभ लेख पहले कहाँ स्थित था? चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कौशाम्बी में। प्रखंड प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी प्रखंड विकास पदाधिकारी। प्रमंडल प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? छः का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आयुक्त।
प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी महाकश्यप के द्वारा। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम अल्पसंख्यक आयोग की वैधानिक अधिकार प्रदान किए गए थे? आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बिहार राज्य। बिहार में किसान सभा के गठन की औपचारिक घोषणा कब की गई थी? नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर टेन, प्रत्येक मंत्री पद ग्रहण करने से पूर्व किसके सम्मुख पद एवं गोपनीयता की शपथ लेते हैं? क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर इलेवन, बौद्ध धर्म में बारह चक्र हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए द्वादश नदान। मगध साम्राज्य का प्रथम उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? बारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी छठी शताब्दी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिहार विधानसभा का पहला प्रोटेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया था? तेरह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जय रामदास दौलत राम को। पटना संग्रहालय के प्रथम संग्रहालय अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए थे? चौदह का राइट आंसर होगा option number A Sharat Chandra Rai को। बिहार विधानसभा का पहला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? पंद्रह का राइट आंसर होगा option number B Ram Dayalu Singh. Shrimati Chakravarti Devi किस शैली की प्रमुख चित्रकार हैं? सोलह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मंजूषा शैली। श्री हरि मंदिर साहिब गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? श्री हरि मंदिर साहिब गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पटना में। वह प्रथम शासक कौन था जिसने शुद्ध चांदी का रुपया चलाया था? अठारह का राइट आंसर होगा option number A Sher Shah Suri ने।
प्रथम जैन संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी स्थूलभद्र ने। प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? बीस का राइट आंसर होगा option number A Pataliputra. Friends, उम्मीद है यह सेशंस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा।